Hello student, o2ndigitaleducation में आप सभी का स्वागत है। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आप सभी को पता है, हम क्लास सिक्स का मैथ करा रहे हैं एनसीईआरटी की बुक से, जिसका कि चैप्टर नंबर चैप्टर नंबर थ्री आपका चल रहा है Playing With Numbers, जिसमें कि आपकी आज चलेगी Exercise 3.2, जिसमें 3.1 Exercise हम करा चुके हैं। जिस बच्चे ने अभी तक वो Exercise नहीं देखी है तो पहले जाकर उस Exercise को देखिए। चैप्टर का नाम ही आपका क्या है, Playing With Numbers। इसका मतलब नंबरों के साथ खेलना, कि नंबरों के साथ आप कैसे खेलोगे, उनको कैसे ट्रीट करोगे। ठीक है, नंबर्स के बारे में अगर आपको पूरी जानकारी होगी तो ये आप नंबरों के साथ खेल सकते हो। ठीक है, मैंने पिछली वीडियो में आपको बहुत अच्छे से समझाया था फैक्टर्स और मल्टीपल्स क्या चीज़ होती है। अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले जाकर उस वीडियोज को देखिए। तो चलिए बढ़ते हैं अपने Exercise 3.2 की तरफ। Exercise का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, what is the sum of any two. आपको क्या सम बताना है किन्हीं दो ऑड नंबर्स का। ऑप्शन नंबर बी है आपका इवन नंबर्स का। ठीक है, अगर आप फर्स्ट वाले को सॉल्व करते हो, sum of any two odd number, दो ऑड नंबर्स का अगर आप सम करोगे तो क्या होगा। एग्जाम्पल के लिए अगर आप वन और थ्री का सम करते हो कितना आएगा, आप बोलो सर फोर। थ्री और फाइव का सम करते हो आप बोलो सर कितना आएगा, आप बोलो सर एट। इलेवन और फिफ्टीन का सम करते हो कितना आएगा, आप बोलो सर ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ से पता चलता है यदि आप दो ऑड नंबर्स का सम करोगे तो वो आपका ऑलवेज क्या आएगा, आप बोलो सर इवन आएगा। क्या आएगा, ऑलवेज इवन। आप बोलो सर हाँ जी, क्या आएगा, ऑलवेज इवन वो आपका आएगा। ठीक है, वो लिख देंगे सम ऑफ, लिख देना है sum of any two odd numbers is always even. किन्हीं दो ऑड नंबर्स का अगर आप सम करोगे तो वो आपका ऑलवेज क्या आएगा, वो आपका इवन आएगा। आप बोलोगे सर हाँ जी। ठीक है, अब बी वाला क्या गिवन है आपको, यदि आप दो इवन नंबर्स का सम करते हो तो वो क्या आता है, देख लीजिए एग्जांपल की। टू और फोर का सम करोगे तो कितना आएगा, आप बोलो सर सिक्स। फोर और एट का सम करोगे तो कितना आएगा, आप बोलो सर ट्वेल्व। ट्वेंटी टू और सिक्स का सम करोगे तो कितना आएगा, आप बोलो सर ट्वेंटी एट। तो वो भी आपका क्या आएगा, ऑलवेज आपका इवन आएगा। लिख देना है ऑलवेज इवन, ऑलवेज इवन। ठीक है, यहाँ लिख देना sum of Any two any two even numbers is always is always even. वो आपका हमेशा क्या आएगा? आप बोलो सर वो आपका ऑलवेज इवन आएगा। आगे समझ में? आप बोलो सर हाँ जी। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू। ठीक है, कि आपका state whether the following statement true और फॉल्स। ये आपको स्टेटमेंट बतानी है, आप स्टेटमेंट ट्रू है आपकी फॉल्स है। जैसे कि the sum of three odd numbers even, यदि आप तीन ऑड नंबर्स का सम करोगे तो क्या आएगा? इवन आएगा, तो आपका फॉल्स होगा। लेकिन कैसे होगा? जैसे कि वन थ्री और फाइव, तीनों ऑड नंबर सम करना है इनका, वन और थ्री फोर, फोर और फाइव नाइन, नाइन कैसा नंबर है? आप बोलो सर ये ऑड नंबर है, लेकिन इसमें तो इवन बोला गया है, तो आप बोलो सर ये फॉल्स हो जाएगा, ये हमको गलत बता रहा है। क्या हो जाएगा आपका? आप बोलो सर फॉल्स हो जाएगा। आया समझ में? आप बोलो सर हाँ जी। ऐसे सेकंड वाला आपका find the sum of two, the sum of two odd numbers and one even numbers is even. दो ऑड नंबर और एक इवन नंबर, उनको आपस में ऐड करना है। दो odd number one plus three ले लिया और एक इवन नंबर टू ऐड करेंगे, क्या आ जाएगा? वन और थ्री फोर और टू सिक्स। तो आपका क्या है? आप बोलो सर इवन नंबर आया आपका, क्या है? इवन नंबर। और इसमें क्या इवन ही बोला गया तो ये क्या हो जाएगा आपका? ट्रू हो जाएगा। आगे समझ में? आप बोलोगे सर हाँ जी, हमको बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। आगे देखिए the product of three odd numbers is odd. यदि आप तीन ऑड नंबर्स का प्रोडक्ट करोगे तो आपको ऑड ही आएगा। हाँ जी सर ऑड ही आएगा। देख लीजिए one multiply three multiply five, one three जो थ्री और थ्री फाइव जो फिफ्टीन, और ये क्या फिफ्टीन आपका? आप बोलो सर ऑड है फिफ्टीन। फिफ्टीन कैसा है आपका? ऑड है। आप बोलो सर हाँ जी, हमको बहुत अच्छे से समझ में आ गए हैं। कुछ भी ए नहीं बोला है ना, कोई से तीनों नंबर आप लेके कर सकते हो, आपका क्या ऑड ही आना है, चेक करके देख लेना। आप बोलो सर तो ये क्या हो जाएगा आपका? आप बोलो सर ट्रू। डी वाला if an even number is divided by two, यदि किसी इवन नंबर को टू से डिवाइड करते हैं तो the quotient is always odd, तो कोसेंट क्या आएगा आपका? ऑलवेज ऑड आएगा। ट्राई करते हैं, टू इवन नंबर है, अगर टू को टू से डिवाइड करेंगे तो टू वन जा टू, आप बोलो सर कोसेंट तो क्या आ रहा है आपका? ऑड आ रहा है, लेकिन ऑलवेज पूछा है इसने, तो और ट्राई करते हैं। यदि फोर, फोर भी आपका इवन नंबर है, टू से डिवाइड करेंगे तो टू टू जा क्या आ जाएगा? आप बोलो सर फोर।
कितना आ जाएगा आपका? फोर। रिमाइंडर जीरो बचे, क्वोशेंट कितना आएगा? टू, और ये क्या आपका इवन। तो इसका मतलब है कि यदि किसी इवन नंबर्स को टू से डिवाइड करेंगे तो आपका ऑलवेज उसका क्वोशेंट ऑड नहीं हो सकता। ठीक है, ऑलवेज ऑड नहीं हो सकता। ये स्टेटमेंट आपकी क्या हो जाएगी? आप बोलो सर फॉल्स हो जाएगी। ठीक है, आगे समझ में? आप बोलो सर हाँ जी बहुत अच्छे समझ में आ गए। All prime numbers are odd, सभी प्राइम नंबर्स आपके ऑड होते हैं। बहुत से बच्चे कह रहे होंगे यस सर, सभी प्राइम नंबर्स आपके ऑड नहीं होते। जो स्टार्टिंग का है आपका सबसे छोटा प्राइम नंबर वो आपका इवन ही होता है, टू थ्री फाइव सेवन, बस यही आपका इवन होता है और बाकी के ऑड होते हैं। बस यही आपका इवन होता है और बाकी के आपके क्या होते हैं? आप बोलो सर ऑड होते हैं। Eleven thirteen seventeen nineteen twenty three twenty nine thirty one, ऐसे ही आपके इवन नंबर चलते हुए जाते, इवन ही प्राइम नंबर्स। आगे समझ में? आप बोलो सर हाँ जी। All prime numbers are odd, ये अभी आपका क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। Prime numbers do not have any factor, prime number में कोई फैक्टर आपका नहीं होता, ऐसा थोड़ी होता है। मैंने क्या बताया प्राइम नंबर के क्या ओनली दो फैक्टर होते हैं, वन होता है और वो नंबर खुद होता है। इसमें बोला कि एक भी फैक्टर नहीं होता, false. Sum of two prime numbers is always even, दो प्राइम नंबर्स का सम ऑलवेज इवन होता है, नहीं हो सकता। यदि आप टू और थ्री को ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा? आप बोलोगे सर ये तो ऑड आ जाएगा आपका, क्या आ जाएगा? ऑड आ जाएगा। आया समझ में? आप बोलोगे सर हाँ जी। Sum of two prime numbers is even, false. आगे समझ में? आप बोलोगे सर हाँ जी। Two is the only even prime number, बस दो ही आपका एक इवन प्राइम नंबर, आप बोलोगे सर हाँ जी, ये आपका क्या हो जाएगा? ट्रू हो जाएगा। आया समझ में? आप बोलोगे यस सर। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट आपका I, all even numbers are composite number, सभी इवन नंबर्स आपके क्या कंपोजिट नंबर होते हैं, लेकिन टू तो इवन नंबर आपका क्या होता है? प्राइम होता है। इसमें सभी इवन नंबर को क्या बोला गया है? कंपोजिट। तो स्टेटमेंट तो इसकी क्या हो जाएगी? आप बोलोगे सर फॉल्स हो जाएगी। आया समझ में? आप बोलोगे सर यस सर। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं next. The product of two even numbers is always even, दो इवन नंबर्स का प्रोडक्ट करोगे, एग्जांपल ले लिया करो, टू मल्टीप्लाई फोर करोगे कितना आएगा? एट, फोर मल्टीप्लाई सिक्स करो कितना आएगा? ट्वेंटी फोर। हाँ जी इवन ही आता है। तो स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? आप बोलोगे सर ट्रू। एग्जाम्पल लेकर अगर आप करोगे तो बहुत इजीली आपको समझ में आ जाएंगे। ठीक है, बढ़ते हैं next third question. The numbers thirteen and thirty one are prime numbers, दोनों प्राइम नंबर्स आप बोलो sir yes sir. Both these numbers have same digit one three, इन दोनों नंबर्स में आपके क्या है? सेम डिजिट है। ठीक है, आप बोलोगे यस सर वन और three. Find such pair of prime numbers up to hundred, तो आपको ऐसे कितने पेयर्स हैं हंड्रेड तक जिनमें आपका ये चलता है।
आप बोलोगे सर देखते हैं। तो टू डिजिट के देखने आपको, इलेवन थर्टीन आपका ये हो गया, थर्टीन और थर्टी वन, और क्या आता है आपका सेवनटीन और सेवेंटी वन, और क्या आता है आपका अगर ट्वेंटी नाइन, अगर आप नाइनटीन लेते हो तो ninety one, ninety one prime थोड़ी होता है आपका। अब बोलोगे सर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री था, थर्टी टू आपका प्राइम नहीं होता। और क्या आता है आपका, आप बोलोगे सर ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन के साथ आपका नाइन्टी टू, ये भी प्राइम नहीं होता। आप बोलोगे सर यस सर। फिर क्या आता है आपका थर्टी वन आपका इसमें आ गया। फिर क्या आएगा आपका थर्टी सेवन, और आपका थर्टी सेवन के साथ सेवेंटी थ्री ये होता है, थर्टी सेवन और आपका सेवेंटी थ्री। आप बोलोगे sir yes sir. Forty one, forty one के साथ फोर्टीन आ जाएगी, प्राइम नहीं होता। फोर्टी थ्री के साथ क्या आ जाएगा थर्टी फोर, ये प्राइम नहीं होता। फिर क्या आ जाएगा आपका फोर्टी सेवन, सेवेंटी फोर प्राइम नहीं होता। फिर आ जाएगा आपका fifty three, thirty five prime नहीं होता। आप बोलोगे यस सर। फिर क्या आता है आपका fifty nine, ninety five prime नहीं होता। आप बोलोगे यस सर। सिक्सटी वन आ जाएगा, सिक्सटीन आपका प्राइम नहीं होता। फिर और क्या हो जाए आएगा आपका सिक्सटी सेवन, सेवेंटी सिक्स आपका प्राइम नहीं होता। आप बोलोगे यस सर। फिर आगे और क्या बचा आपका, और क्या बचा आपका सेवेंटी वन, सेवेंटी वन आपका हो गया, सेवेंटी थ्री हो गया, सेवेंटी नाइन और नाइन्टी सेवन, हाँ ये आपका होता है सेवेंटी नाइन और नाइन्टी सेवन, सेवेंटी नाइन और नाइन्टी सेवन ये आ जाएगा। और आपका एट्टी थ्री, थर्टी एट नहीं होता। और क्या आ जाएगा आपका एट्टी नाइन, नाइन्टी एट नहीं होता। बस आपके यही आपके पेयर होते हैं, जिनको अगर आप उल्टा भी करके लिखोगे तो वो आपके क्या, वो आपके प्राइम नंबर से आपका आएगा। Thirteen, thirty one, seventeen, seventy one, thirty seven, seventy, seventy three, seventy nine और नाइन्टी सेवन। आगे समझ में आप बोलोगे यस सर हमको बहुत अच्छे समझ में। इसमें वो लगाया है जैसे थर्टीन है तो इसको अगर आप थ्री वन भी लिख दोगे, आपके दो ही तो डिजिट रिपीट हो रहे हैं वन और थ्री, तो अगर आप ऐसे नंबर्स बनाओगे तो आपको ऐसे नंबर्स बनने चाहिए, दोनों ही आपके कैसे होने चाहिए, प्राइम नंबर्स आपके होने चाहिए। ठीक है, तो बढ़ते हैं next question number four. Write down separately the prime number composite number less than twenty. आपको अलग अलग लिखने हैं कंपोजिट और प्राइम नंबर ट्वेंटी से कम। इधर डाल लेते हैं प्राइम नंबर और एक साइड डाल लेते हैं, और एक साइड डाल लेते हैं कंपोजिट नंबर।
प्राइम नंबर कौन कौन से हो गए? आप बोलो sir two three five seven eleven thirteen seventeen और नाइनटीन बस। कंपोजिट में कौन कौन से आ जाएंगे? आप बोलो sir four four six eight nine ten twelve fourteen fifteen sixteen eighteen, less than twenty बोल पूछा आपसे कि ट्वेंटी से कम, ट्वेंटी भी नहीं चाहिए आपको, ट्वेंटी से कम चाहिए। ऐसा में आप बोलो सर हाँ जी। तो बढ़ते हैं next question number five. Question number five क्या है आपका? आप बोलो sir what is the greatest prime number, prime number between one and ten. One और टेन के बीच में आपको सबसे बड़ा क्या प्राइम नंबर बताना है। क्या हो जाएगा आपका? आप बोलो सर वन और टेन के बीच में प्राइम नंबर क्या होते हैं? टू थ्री फाइव सेवन, यही तो होते हैं। आप बोलोगे यस सर। इलेवन टेन से ऊपर चल तो ग्रेटेस्ट कौन सा हो जाएगा? आप बोलोगे सर सेवन। तो आंसर में क्या आ जाएगा आपका? सेवन आपका आंसर आ जाएगा। ये तो मैंने आपको समझाने के लिए आपको लिखे थे, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स। दिख रहा है आपको अच्छे से? Express the following as the sum of two odd prime. दो ऑड प्राइम के सम में आपको ये एक्सप्रेस करने हैं फोर्टी फोर। यदि दो प्राइम नंबर्स का सम करोगे तो वो कितना आना चाहिए आपका? फोर्टी फोर। तो देखिए आपका कितना आएगा, आप बोलो सर थर्टीन प्लस थर्टी वन, तो आपका फोर्टी फोर आ जाएगा। आप बोलो सर यस सर। ये क्या हो जाएगा आपका सेवनटीन प्लस नाइनटीन, तो भी आपका क्या आ जाएगा? तो भी आपका थर्टी सिक्स आ जाएगा। आप बोलोगे यस सर। इसको क्या अगर इलेवन प्लस थर्टीन करेंगे तो आपका क्या ट्वेंटी फोर आ जाएगा। एटीन को क्या लिखेंगे? एटीन को क्या लिखेंगे? आप बोलोगे सर इलेवन या सेवन प्लस इलेवन या थर्टीन प्लस थर्टीन और फाइव। बहुत हो जाते हैं आपके ऐसे नंबर्स, ठीक है। आगे सर आप बोलोगे यस सर। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन। जल्दी से खत्म कीजिए इन्हें भी। Give three pair of prime number whose difference is two. आपको तीन पेयर ऐसे बताने हैं प्राइम नंबर्स के जिनके डिफरेंस क्या होता है? टू होता है। और ऐसे नंबर्स को हम ट्विन प्राइम भी बोलते हैं। ट्विन का मतलब क्या होता है? जुड़वा, जो आप जुड़वा बोलते हो, ठीक है। ट्विन प्राइम के कौन से नंबर होते हैं? ऐसे प्राइम नंबर जिनके बीच में टू का डिफरेंस होता है। जैसे कि लिख देता हूँ ट्विन प्राइम, ट्विन प्राइम जैसे कि आपका थ्री और फाइव है, आप बोलते हैं फाइव और सेवन है, ठीक है। और क्या आपका इलेवन थर्टीन है, आप बोलो सर सेवनटीन और नाइनटीन है, आप बोलो सर ट्वेंटी नाइन और थर्टी वन है, और आपका क्या है फोर्टी वन फोर्टी थ्री है। बहुत नंबर है आपके ऐसे, ठीक है। आपसे ये तो पूछा गया है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट। इस एक्सरसाइज में आपके पास ट्वेल्व क्वेश्चन है, हम एट पे पहुंच चुके हैं, तो जल्दी से खत्म कराइए। तो which of the following number are prime, आपको बताना है इनमें से कौन सा नंबर आपका प्राइम नंबर है। ट्वेंटी थ्री आपका प्राइम नंबर है, आप बोलोगे यस सर। ट्वेंटी थ्री किसी नंबर से आपका कट नहीं होता है, तो ट्वेंटी थ्री आपका क्या है, प्राइम नंबर है। फिफ्टी वन आपका किससे कट हो जाता है, आप बोलते हैं थ्री से कट हो जाता है, सेवनटीन से कट हो जाता है, ठीक है। थर्टी सेवन भी आपका क्या है, थर्टी सेवन भी आपका प्राइम नंबर है, ट्वेंटी थ्री प्राइम नंबर है, ट्वेंटी सिक्स आपका सर टू से कट हो जाता है और थर्टीन से कट हो जाता है। तो ये दोनों आप थर्टी सेवन और ट्वेंटी थ्री आपके बस प्राइम नंबर है, ठीक है। आया समझ में? आप बोलो सर आपको वन से लेकर हंड्रेड तक के जितने भी प्राइम नंबर हो वो सभी आपको याद होने चाहिए, और बाकी के जो बचे नंबर होते हैं प्राइम नंबर्स को छोड़ के वो आपके कंपोजिट नंबर होते हैं। कंपोजिट नंबर आपको अपने आप याद हो जाएंगे, ठीक है। बढ़ते हैं next question number nine. Write seven consecutive composite number less than hundred so that there is no prime number between them. आपको सात लगातार क्या कंपोजिट नंबर लिखने हैं जिनके बीच में कोई भी प्राइम नंबर आपका नहीं होना चाहिए। अब कौन सा होता है आपका, देख लेना, अगर आपकी बुक में चार्ट टेबल बन रहा होगा वन से लेकर हंड्रेड तक कौन से प्राइम नंबर है, तो आपके क्या कौन से नंबर आते हैं, आप बोलो सर आते हैं हमारे एट्टी नाइन के आगे ninety, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five और नाइन्टी सिक्स। ये आपके सेवन ऐसे नंबर हैं लगातार, इनके बीच में कोई भी प्राइम नंबर नहीं। इससे पहले पढ़ोगे तो प्राइम नंबर होता है आपका क्या, एट्टी नाइन। कौन सा नंबर होता है आपका प्राइम नंबर, ठीक है। इसके लास्ट में आपका नाइन्टी सेवन आएगा, कौन सा नंबर होता है आप बोलो सर प्राइम नंबर। और कहीं भी आपको ऐसे लगातार सात कंपोजिट नंबर नहीं मिलेंगे, कहाँ से लेकर जो जिनके बीच में कोई भी आपका क्या प्राइम नंबर ना मिले आपको, तो वो आपके नाइन्टी से लेकर और नाइन्टी सिक्स तक आपके सेवन ऐसे नंबर है जिनमें आपको कोई प्राइम नंबर देखने को नहीं मिलेगा। तो बढ़ते हैं next question number ten. Express express each of the following number as the sum of three odd prime. इनको आपको ऐसे एक्सप्रेस करना है कि तीन प्राइम नंबर्स को जोड़ के आपका ये बने। तो ट्वेंटी वन को क्या बनाओगे, ट्वेंटी वन को क्या बनाओगे, आप बोलोगे सर हम्म thirteen plus five eighteen plus three twenty one बन गया। आप बोलोगे यस सर। अगर इसको बनाते हैं thirteen plus eleven plus seven, तीनों को अगर ऐड करके देखो थर्टी वन बनेगा। फिफ्टी थ्री क्या बनाएंगे, आप बोलोगे थर्टी सेवन में इलेवन ऐड करेंगे फोर्टी एट, फोर्टी एट और five, thirty seven plus eleven plus आपका फाइव बन गया। तीनों को ऐड करोगे फिफ्टी थ्री आएगा और तीनों ही आपके प्राइम नंबर है। सिक्सटी वन को अगर ऐसे ही ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका थर्टी सेवन, सेवनटीन और आपका सेवन। आ गया समझ में? आप बोलो सर हाँ जी बहुत अच्छे से हमको समझ में आ गए हैं। तीनों प्राइम नंबर ऐड करोगे सिक्सटी वन आएगा, इनको ऐड करोगे फिफ्टी थ्री आएगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number eleven. Question number eleven आपका क्या है? Write five pair of prime number less than twenty whose sum is divisible by five. आपको पांच पेयर बताने हैं प्राइम नंबर जो कि आपके ट्वेंटी से कम है और जिनका सम क्या आपको पांच से डिवाइड होता हो। जैसे कि हिंट गिवन आपको थ्री और टेन। तो एक पेयर तो आपका क्या हो जाएगा थ्री, थ्री प्लस सेवन इक्वल में क्या आ जाएगा आप बोलोगे सर टेन। और क्या आ जाएगा थ्री प्लस सेवन और आपका आ जाएगा थर्टीन प्लस सेवन जो कि आपका ट्वेंटी और ये आपका फाइव से डिवाइड हो जाएगा। आपसे पांच पेयर पूछे हैं प्राइम लेस देन ट्वेंटी। ठीक है, और क्या बनेंगे आपके, सोचो सोचो क्या बनेंगे आपके, थर्टीन और टू, थर्टीन और टू दोनों को ऐड करेंगे क्या बन जाएगा आपका फिफ्टीन, क्या बन जाएगा आपका फिफ्टीन। ठीक है, और क्या बन जाएंगे आपके थ्री और सेवनटीन, और क्या बन जाएगा आपका थ्री प्लस सेवनटीन जो कि आपका कितना होता है आप बोलो सर ट्वेंटी होता है। ठीक है, थ्री और सेवन टेन आपका फाइव और फाइव और आपका क्या बन जाएगा आप बोलोगे sir seventeen three nineteen one thirty seven eleven nine और आपका सेवन थर्टीन ये हो गया, फाइव किसके साथ आएगा थ्री और एक आपका हो जाएगा फाइव और फाइव, दोनों प्राइम नंबर आपने लिए हैं, उनका सम कितना ऐसे नंबर से आपका कट रहा है टेन से। आगे सम ये आपके पांच पेयर ऐसे हो गए जिनका अगर आप सम करोगे तो आपका फाइव से डिविजिबल हो जाएगा। आए समझ में आप बोलो सर हाँ जी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो कि आपके इस Exercise का लास्ट क्वेश्चन है। Fill in the blanks, a number which has only two factor is called a.
ऐसे नंबर जिसके पास दो फैक्टर होते हैं, आप बोलो सर प्राइम नंबर होता है, हमको बहुत अच्छे से अभी याद हो चुके हैं। ठीक है, आगे समझ में। आप बोलोगे a number which has more than two factor is called, वो आपका कौन सा होता है? आप बोलो सर कंपोजिट नंबर होता है। कौन सा नंबर होता है? कंपोजिट नंबर। ठीक है, one is either factor no, one क्या होता है? वन आपका ना ही प्राइम नंबर होता है ना ही आपका कंपोजिट, नाइदर प्राइम और नॉर कंपोजिट, वो ना ही आपका प्राइम नंबर होता है ना ही आपका कंपोजिट होता है। The smallest prime number is, सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा होता है? आप बोलोगे sir two. The smallest composite number आप बोलोगे सर फोर। बहुत अच्छे से आपने याद करा। The smallest even number is, smallest even number कौन सा होता है? आप बोलोगे सर दो। आगे समझ में, उम्मीद करता हूँ ये Exercise आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, बहुत आपके लिए ये बहुत हेल्पफुल होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।